हे दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत धमाकेदार न्यूज़ देने वाला हूँ। XRP जीत गई। यस दोस्तों, XRP और ripple ने हाल ही में SEC के अगेंस्ट एक बड़ी कानूनी जीत हासिल की है। इस न्यूज़ से क्रिप्टो कम्युनिटी में एक बज़ क्रिएट हो गया है। अब तो मतलब आप समझ लो XRP का प्राइस मतलब टू द मून ही है। इस वीडियो में मैं आपको इसकी पूरी जानकारी देने वाला हूँ और लास्ट में अपना प्राइस प्रेडिक्शन क्या है वो भी बताने वाला हूँ XRP के लिए। सो लेट्स गो। तो दोस्तों, बड़ी खबर यह है कि XRP और ripple ने SEC के अगेंस्ट अपनी लीगल बैटल जीत ली है। इस जीत से XRP के इन्वेस्टर्स एंड सपोर्टर्स को बड़ा रिलीफ मिला है। SEC ने ripple पर जो अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज ऑफरिंग कंडक्ट करने का आरोप लगाया था, उसमें कोर्ट ने ripple के फेवर में फैसला सुनाया है और ये कहा है कि XRP is not a security, मतलब XRP सिक्योरिटी नहीं है। अब ये मामला पूरा क्या है अगर आपको नहीं पता कोई बात नहीं, मैंने अपनी एक वीडियो में इसे समझाया हुआ है। आप ऊपर लिंक जो आ रहा है उस पर जाकर वीडियो देख सकते हैं और ये पूरा मामला समझ सकते हैं। अब दोस्तों, इस न्यूज़ से हमने XRP के प्राइस में एक तेज़ी देखी और रातों रात XRP 80% pump कर गया। इस न्यूज़ के बाद XRP सपोर्टर्स में काफ़ी खुशी दिखी और अब वो इसके प्राइस को लेकर भी काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक है। XRP की इस लीगल विक्ट्री को अंडरस्टेट नहीं किया जा सकता। इससे न केवल XRP में लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ा है, बल्कि इसने क्रिप्टो इंडस्ट्री में रेगुलेटरी क्लैरिटी को भी हाईलाइट किया है। अब क्योंकि XRP पर वो अनसर्टेनिटी का जो बादल था वो हट चुका है, तो अब XRP पर इन्वेस्टमेंट की सबकी नज़र पड़ने लगी है, जिससे XRP में अब वो पोटेंशियल है कि वो ज़्यादा इन्वेस्टर्स और पार्टनरशिप्स को अट्रैक्ट कर सकता है, जिससे इसका प्राइस मार्केट में और पंप हो सकता है। अब हम बात करेंगे कि इस विक्ट्री से XRP इन्वेस्टर्स को क्या फ़ायदा मिलेगा। कोर्ट के फैसले ने XRP की करंट पोजीशन पर बहुत इंपॉर्टेंट क्लैरिटी दी है। अब XRP ही एक ऐसा कॉइन है जो कि रेगुलेटरी से पास है, जिसका सबसे पहला इफेक्ट हमने देखा कि XRP की प्राइस एकदम से पंप हो गई और 0.9 सेंट्स को टच कर गई। ये प्राइस मूवमेंट ऑलमोस्ट 90% है उस प्राइस से जहां से कोर्ट के फैसले से पहले था, मतलब कि 0.4 के आसपास। कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि XRP अभी और ज़्यादा ऊपर जा सकता है और कुछ तो यह भी कह रहे हैं कि XRP अपने ऑल टाइम हाई को भी टच कर सकता है। लेकिन दोस्तों, ये बात ध्यान रखने वाली कि क्रिप्टो मार्केट काफ़ी वॉलेटाइल है एंड XRP की परफॉर्मेंस इस बात पर भी डिपेंड करती है कि मार्केट का क्या हाल है अभी और बिटकॉइन कैसा परफॉर्म कर रहा है। बिटकॉइन पर अगर हम नज़र डालें तो कल बिटकॉइन बत्तीस हज़ार डॉलर के आसपास था और ये उसे क्रॉस नहीं कर पाया और एकदम से सेल ऑफ हो गया। मतलब अभी भी मार्केट में काफ़ी सेलिंग प्रेशर है।
हो सकता है कि इतने प्राइस मूवमेंट के बाद XRP थोड़ा कंसोलिडेट भी करे और रीटेस्ट करके फिर दोबारा ऊपर मूव करे, तो आपको इसके लिए भी रेडी रहना पड़ेगा कि शायद कुछ सेल ऑफ हो मार्केट में भी। मेरे ख्याल से अब हमें लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव रख के सोचना चाहिए XRP के लिए, एंड मुझे लॉन्ग टर्म में XRP $10 पर कॉइन जाते लग रहा है। तो दोस्तों मेरा प्राइस प्रिडिक्शन भी ये रहा $10 पर कॉइन। हाँ, बट ये रातों रात जाने की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। $10 मतलब नेक्स्ट बुल रन तक। जो लोग XRP में इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो एक बार अपनी रिसर्च अच्छे से कर लें और फिर ही इन्वेस्ट करें। तो दोस्तों ये वीडियो आज हम यही रैप करते हैं। काफ़ी एक्साइटिंग टाइम है XRP एंड ripple के लिए और, और हम सबकी इस पर नज़र रहने वाली है। आप लोग चैनल के साथ जुड़े रहिए। अगर अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE भी कर लीजिए। Thank you आज का वीडियो देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करो, अपने क्रिप्टो दोस्तों के साथ SHARE करो, हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें और क्रिप्टो में न्यूज़ अपडेट के लिए हमेशा तैयार रहें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।